Hello my dear students, welcome to Magnet Brains, your most favourite channel, जहां आपको मिलता है किंडरगार्टन से grade twelfth free videos and free education. साथ ही साथ magnet brains में आपको मिलते हैं बुक्स और ई बुक्स भी, वो भी अलग-अलग कैटेगरीज की। तो अगर आप चाहते हैं अपनी कोर्स बुक के अलावा अलग बुक से प्रैक्टिस करना, टेस्ट पेपर सॉल्व करना, तो स्टूडेंट्स बिल्कुल भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। इस वीडियो के नीचे जो फॉर्म लिंक की डिस्क्रिप्शन दी हुई है उसे आपको भर के हम तक भेजना है। हमारी टीम आपको उस फॉर्म को देखकर कॉन्टैक्ट करके आपको आपकी बुक्स प्रोवाइड करा देगी। है ना कितना ही सिंपल सोल्यूशन अलग-अलग तरह की बुक्स प्राप्त करने का। Yes. So students, let's come to back to our topic, that is your don't be afraid of the dark. किस किस को अंधेरे से डर लगता है? मेजॉरिटी लोगों को अंधेरे से डर लगता है। I understand, especially you all are children. बच्चों को तो अंधेरे से डर लगता ही लगता है। सो स्टूडेंट, यही इस पोम में बताया गया है कि डरना नहीं है, किसी भी प्रकार के अंधेरे से डरने की जरूरत नहीं है। Don't be afraid of the dark, डरना नहीं है अंधेरे से। ओके, सो इस पोएम में स्टूडेंट यही था कि किस प्रकार से अंधेरा होता है और फिर अगले दिन उजाला लेकर आता है। सो स्टूडेंट, आज हम करेंगे इसी टॉपिक की वर्कशीट को सॉल्व। सो लेट्स स्टार्ट, किस बात की देरी है, let's start and do our first question of the chapter, don't be afraid of a dark. So the first question is, the poet says not to be afraid of the poet किससे कह रहे हैं कि डरने की जरूरत नहीं है, किस चीज से डरने की जरूरत नहीं है? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, I know, I know. A light, B sun, C stars या D dark. Yes, the chapter's name is only Don't Be Afraid of the Dark, तो obviously it is your D, dark. Dark माने अंधकार से डरने की जरूरत नहीं है। Question number 1, option D is correct. Now second question student, second question है आपका, what two things happen during the day? ऐसी कोई भी दो चीज के बारे में बताओ जो दिन में होती है। भाई दिन में तो बहुत सारी चीजें होती हैं, लेकिन सारी चीजें नहीं बतानी है आपको, कोई दो चीजें बतानी है। जल्दी जल्दी बताओ क्या क्या होता है स्टूडेंट। पहला तो होता है the sun rises in the morning, है ना, सन से ही तो दिन की शुरुआत होती है। The sun rises in the morning, okay, the sun rises in the morning.
Children go to school. रात को जाते हो क्या स्कूल? सुबह ही जाते हो ना? Children go to their school. सब लोग अपने अपने स्कूल जाते हैं सुबह उठकर। Children go to their schools. Understood student? तो ये दो चीजें होती हैं सुबह। The sun rises in the morning, children go to their schools. आप और भी बहुत सारी चीजें लिख सकते हो, जैसे फ्लावर्स ब्लूम्स, है ना, birds are flying in the sky. तो जो जो चीजें दिन में होती हैं वो कोई भी दो चीज आपको बतानी है, ठीक है। तो इस तरह से आपको दो चीजें बता के आंसर को फिनिश कर देना है। Now let's move to our third question children. What do you do if you are afraid at night any time? आप क्या करते हो अगर कभी भी आपको रात को डर लगता है, अफ्रेड होते हो, डरते हो, तो आप उस समय क्या करते हो चिल्ड्रन? सो स्टूडेंट, ये क्वेश्चन आपके लिए है, आपको बताना है कि आप क्या करते हो। तो अगर मैं बताना चाहूंगी तो मैं क्या लिखूंगी? If I am afraid at night anytime, I switch on, I switch on the lights of my room. भाई अंधे, अंधेरे से डर लग रहा है तो सबसे पहले क्या करेंगे? रूम की लाइट जला के बैठ जाएंगे, तो अंधेरा खत्म हो जाएगा, हमारा डर भी खत्म हो जाएगा। तो मैं तो ऐसा ही करूंगी। If I am afraid at night any time, I will switch on the lights of my room. यहाँ पर will आएगा, sorry, I will switch, switch on the lights of my room, है ना। I think most of us will do this only. If you are afraid of darkness, we'll just switch on the lights of our room. Clear? Question number 3 done. Now next. Write some of the things you think at night before you sleep. Question समझो। उन कुछ चीजों के बारे में आपको बताना है जो आप सोने से पहले करते हैं। क्या-क्या सोचते हो आप सोने से पहले? क्या-क्या सोचते हो? बहुत लोग तो भूत के बारे में सोचते होंगे, बट उसके बारे में नहीं सोचना है, ठीक है। जेन्युइन चीजें बताओ। What do you think before you go to sleep? So जैसे if you will ask me student, I would think of, I think of my homework Homework before I sleep in the night. Before I sleep in the night. मैं अपने होमवर्क के बारे में सोचता हूँ सोने जाने से पहले कि भाई कंप्लीट हुआ है कि नहीं हुआ, याद कर लेता हूँ सारे होमवर्क डन, यस, नहीं हुआ उठो और जल्दी से करो, है ना। तो ये तो आई थिंक सभी आप लोग करते होंगे, सोने जाने से पहले सबको अपने होमवर्क की याद आ जाती है। Clear? Next, I thank to God for the day before I sleep in the night. ठीक है, मैं सोचता हूं कि मुझे थैंक करना है गॉड को दिन के लिए सोने जाने से पहले। I thank to God for the day before I sleep in the night. ये सब करने के बारे में सोचता हूँ कि होमवर्क कर लिया, ठीक है, भगवान का शुक्रिया अदा अदा करना है कि आज का दिन बहुत अच्छे से निकला, इसी तरह आने वाले दिन भी हमारे लिए अच्छे से निकलना चाहिए। So think about all positive positive things in the life students, है ना, क्योंकि हम अगर सो रहे हैं तो नेक्स्ट डे हम एक नई शुरुआत लेके जीने वाले हैं, उठने वाले हैं। ठीक है, तो अगर आपको इसके अलावा भी कोई चीजें सोचते हो, माइंड में आती हैं, थिंक करते हो, थॉट करते हो, तो you all have to write it down. Clear? This is your question number 4. Now next one, question number 5. Read out the sentences and find out the two similar meaning word from them and circle or write them in the given space. For example, don't be afraid of the dark, little one. Be friends with the night, there is nothing to fear. तो स्टूडेंट, अब आपके सामने कुछ ऐसे सेंटेंसेस आने वाले हैं जिसमें दो वर्ड्स एक मीनिंग के हैं। जैसे यहाँ पर देखो, इस सेंटेंस में अफ्रेड और फियर एक ही मीनिंग का है। अफ्रेड का मतलब भी डर और फियर का मतलब भी डर, तो उन दोनों वर्ड्स को क्या कर दिया, साथ में लिख दिया। इसी तरह से बाकी सेंटेंसेस में भी ऐसे दो वर्ड्स हैं चिल्ड्रन जो एक मीनिंग के हैं, तो आपको वही फाइंड आउट करके बताने हैं। ठीक है, सो लेट्स स्टार्ट। पहला है, Ravi was quick to solve a math sum. Ravi बहुत ज्यादा क्विक था, मतलब फटाफट से मैथ सम को सॉल्व करता था। सेकंड है, Neeta was running fast to win. Neeta बहुत तेजी से दौड़ रही थी जीतने के लिए। तो कौन से दो वर्ड्स हैं which is of the same meaning? So student, पहला है आपका क्विक और दूसरा है फास्ट। दोनों का मतलब एक ही होता है, दैट इज बहुत जल्दी से। So let's write down here, that is quick और दूसरा fast. Both the words have the same meaning, quick and fast. Understood? Okay. Now, next one. Anuj has solved a difficult puzzle. It was hard to chase a rabbit. दोनों में से कौन से ऐसे वर्ड्स हैं which is telling you the same meaning? So student, it is difficult और दूसरा हार्ड, है ना? दोनों का मतलब होता है तकलीफ, मतलब मुश्किल है। तो स्टूडेंट डिफिकल्ट एक वर्ड हो गया आपका पहले सेंटेंस से और दूसरा हो गया children hard, difficult and hard. See, Reena and Sona are good buddies. Mona and Shreya are best friends. Then students, which two words are of the same meaning? Correct, buddies and friends. Both the words have the same meaning, माने यार, दोस्त, ठीक है? So buddies और दूसरा friends. She is my buddy यार, she is my friend यार, correct? Next one, D. Kashmir is an icy place to live in. Neha is traveling to a cold place. दोनों में से कौन सा वर्ड है which is of a similar meaning? Right, it is your icy. Okay, icy और दूसरा है cold. Understood? So student, इस तरह से आपने दो वर्ड्स को निकाला सेंटेंसेस में, right? Now, it was a dirty place. वो रूम कितना गंदा था, जगह कितनी गंदी थी। Your room is always messy. तुम्हारा रूम हमेशा गंदा रहता है। गंदा गंदा, राइट? कौन कौन सा? एक तो डर्टी हो गया इसमें से, इसमें से कौन सा वाला होगा? Right, it is your messy, dirty और मेसी, दोनों का मतलब एक होता है, गंदगी। Next, Ravi asks many question. Ravi बहुत सारे क्वेश्चन पूछता है। Do you have any queries? क्या तुम्हारे पास कोई क्वेश्चंस है? Right, so questions and queries एक ही मतलब है चिल्ड्रन, क्वेश्चंस और दूसरा queries. Is interesting, right? Okay, now question number 6. Think and write what would happen if there will be all day and no night. Take the help of the picture. One is done for you. So children, आपको बताना है कि ये सोचकर कि मान लो कि सिर्फ पूरे पूरे टाइम सिर्फ दिन ही दिन रहे और रात कभी हो ही ना, तो स्टूडेंट क्या होगा, क्या-क्या कॉन्सिक्वेंसेस को फेस करना पड़ेगा, किस-किस प्रकार की चीजों का सामना करना पड़ेगा अगर रात कभी हो ही ना, पूरा पूरा दिन डे रहे, सोचिए कैसा रहेगा। तो स्टूडेंट आपको पिक्चर्स देख के ये बताना है कि क्या-क्या चीजें पॉसिबल होंगी। फिर एक आपके लिए किया है, जैसे owl would not be able to see and search food. भाई अगर रात कभी होगी ही नहीं तो आपको उल्लू कभी दिखेगा ही नहीं रात को, क्योंकि रात को ही उल्लू जगता है और रात को ही उल्लू देख पाता है। तो सो, सोचो कि आउल को ना ही कभी दिखाई देगा और ना ही वो कभी अपना खाना ढूँढने जा पाएगा, है ना। तो ये प्रॉब्लम होगी अगर पूरे पूरे दिन क्या रहे, दिन ही रहे। और क्या क्या होगा, लेट्स फाइंड इट आउट। जैसे birds will not be able to sleep, है ना। बर्ड्स को लगेगा कि दिन ही दिन है तो अब रात तो हो ही नहीं रही है, जगे रहो। तो क्या लिखोगे, birds will not be able to sleep. Birds would आएगा क्योंकि ये हम इमेजिन कर रहे हैं। Birds would not be able to sleep, है कि नहीं? ओके, देन और क्या हो सकता है और बताओ। Students tired of reading, sun tired of working, people cooling themselves, people unable to rest, earth burning of heat. So student सबसे इंपॉर्टेंटली क्या होगा, सन टायर्ड ऑफ वर्किंग, सूरज क्या हो जाएगा, थक जाएगा काम करते करते, भाई कितना जलूं, कितना बर्न हूं, अंधेरा हो ही नहीं रहा है, है ना। सो क्या लिखेंगे, sun would be, sun would be tired of burning, sun would be tired of burning, ठीक है। देन आउल वाला हो गया, पीपल कूलिंग देमसेल्व्स, भाई ऑफ कोर्स लोगों को कितनी गर्मी लगेगी, दिन भर से सूरज देवता चमक रहे हैं, तो दिन भर लोग क्या करते रहेंगे, अपने आप को ठंडा करते रहेंगे। तो क्या होगा, people would be cooling themselves, हमेशा कूलर एसी के सामने बैठे रहेंगे, कूलिंग देमसेल्व्स, ठीक है। नाउ डी क्या होगा, people unable to rest, earth burning of heat. तो क्या होगा, इन दोनों में से पहले हम लिखते हैं earth would be burning of heat, धरती कितनी ज्यादा क्या हो जाएगी, गर्म हो जाएगी, earth would be burning of heat.
Earth would be burning of heat. Understood? आप देख भी सकते हैं पिक्चर्स में स्टूडेंट्स, पक्षी हैं दिन भर उड़ते रहेंगे बेचारे, रेस्ट नहीं कर पाएँगे, सूरज थक जाएगा क्योंकि वो इतने देर से जल ही रहा है, बर्न हो रहा है। उसके बाद लोग अपने आप को ठंडा करते रहेंगे, राइट। फिर क्या होगा स्टूडेंट कि पूरा जो धरती है वो क्या हो जाएगी, बिल्कुल जलती रहेगी, है ना। अर्थ बर्निंग ऑफ हीट, बिल्कुल आप सोचो कि जब ठ-, शांत हो ही नहीं रहा है, सूरज चमका जा रहा है, चमका जा रहा है, तो पूरी पृथ्वी क्या होगी, बर्न कर रही होगी गर्मी से, ठीक है। आगे और भी है, let's write down more here students. Now E में क्या लिखेंगे हम, people would not be able to rest. लोग क्या नहीं कर पाएँगे स्टूडेंट, रेस्ट नहीं कर पाएँगे। People would not be able to rest, उनका ऑफिस स्कूल चलता ही रहेगा, चलता ही रहेगा, would not be able to rest, है ना। दिन भर से काम करते रहेंगे तो देखो क्या हालत हो जाएगी, सो ही नहीं पाएँगे क्योंकि रात ही को तो सोते हैं, अब रात ही नहीं हो रही तो people would not be able to rest. Then what will happen children, then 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 we, हाँ, स्टूडेंट्स टायर्ड ऑफ रीडिंग, बच्चे पढ़ पढ़ के क्या हो जाएँगे, थक जाएँगे। स्टूडेंट्स टायर्ड ऑफ रीडिंग, ठीक है, तो लिख सकते हैं students tired of reading, students tired of reading. कैसे होगा बताती हूं मैं। अब आप सोचिए कि अगर रात ही नहीं होगी तो आपके स्कूल चलते रहेंगे, क्लासेस दिन दिन भर चलती रहेंगी, है ना। आप कभी सो ही नहीं पाओगे, पढ़ते ही रहोगे, पढ़ते ही रहोगे, पढ़ते ही रहोगे, तो आप भी थक जाओगे पढ़ते पढ़ते। तो सोचो डे और नाइट होना कितना इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, तभी तो पता चलता है कि अब रात हो गई तो अब ये काम करना है, दिन की शुरुआत हो गई तो ये काम करना है। तो कितना अच्छा सिस्टम बनाया है हमारे नेचर ने, इजंट it? सो कभी ये नहीं सोचना कि रात होती ही क्यों है, क्योंकि रात होती है तो बहुत सारी चीजें हम कर पाते हैं, जैसे हमने अभी बताया कि क्या-क्या कॉन्सिक्वेंसेस का फेस करना हमें पड़ सकता है। Clear? Okay children, so now let's go to our next question. Question number 7, circle the things that you hear in the quietness of night. Children, आपको उन चीजों पे सर्कल करना है जो आप रात के सन्नाटे में सुनते हो। होता है ना, जब पिन ड्रॉप साइलेंस होता है and there is no voice from anywhere, then certain peculiar sounds you start listening, right? वो क्या-क्या चीजें होती हैं उन पे आपको सर्कल करना है। बजिंग ऑफ बीज, क्या बीज के भनभनाने की आती है आपको आवाज स्टूडेंट रात के अंधेरे में?
या फिर टिक टॉक ऑफ क्लॉक, या फिर फायरफ्लाई वॉइस, मतलब जुगनू की आपको आवाज आती है चू, या फिर स्टूडेंट आपको बैट, बैट खेलने की आवाज आती है, या फिर क्लिंक क्लैंक ऑफ डोर्स, या फिर दरवाजे खुलने की बंद होने की आवाज आती है, या फिर वॉचमैन्स की विसल, गार्ड की सीटी की आवाज आती है। रात के शांति में आपको क्या-क्या चीजों की आवाजें आती हैं? तो पहला है student tick tock of clock. सबके घरों में होगी घड़ियां, और रात को जब सब सो जाते हैं तो घड़ियां आपकी करती है tick tock tick tock tick tock tick tock, आती है ना, राइट। और वायरफ्लाई वॉइस, क्योंकि रात को ही जुगनू निकलते हैं और इनकी वॉइस आना शुरू होती है, चू, है ना। Then और क्या आता है, वॉचमैन की विसल, वेरी इंपॉर्टेंट। रात को वॉचमैन की सीटी आवाज आती ही आती है, ठीक है। बीज नहीं सुनाई देगा, बैट नहीं सुनाई देगा, डोर की आवाज तभी आएगी अगर कोई खोलता है। वैसे रात को everyone is goes to sleep, so why there will be any sound of clink clank of doors, ठीक है। Now question number 8, let's solve a riddle. एक रिडल मतलब पहेली सॉल्व करते हैं। Write your answers in the given space. If you are not able to solve any of the riddle, find their answers at the end of the activity. So let's start our riddle. पहली पहेली को सॉल्व करते हैं, शुरुआत करें। First question, which alphabet is a question? A to Z में से कौन सा अल्फाबेट क्वेश्चन होता है? बताओ बताओ। Y? Question Y. Which alphabet? Y, right? आ गया समझ में? यस, ऐसे क्वेश्चन और भी है। B, which alphabet is a fly? कौन सा अल्फाबेट फ्लाई है? बी। फाइन, बी से B. Then C, which alphabet is a part of our face? कौन सा अल्फाबेट हमारे फेस का पार्ट है? सोचो सोचो। आई, राइट? आई। आई की स्पेलिंग ई वाई ई आई, कैसा आई ना, correct? Y B I. Next one, which alphabet is a tool? कौन सा अल्फाबेट, अल्फाबेट टूल है, औजार है? X for X, right? X E. Which alphabet is a drink? सुबह सुबह क्या पिया जाता है? चाय। और चाय को क्या कहा जाता है? T, that is alphabet T. F, which alphabet is in a geometry box? Geometry box, that is your protractor, जिसे हम कहते हैं डी।
Your protector. D, D भी कहा जाता है प्रोटेक्टर को, है ना? Okay G. Which alphabet is a source of salt? Salt कहां से मिलता है? सॉल्ट मिलता है हमें सी से। और सी कौन सा अल्फाबेट है? सी अल्फाबेट है, सी अल्फाबेट, राइट? था ना मजेदार रिडल, किस तरह से अल्फाबेट से हमने कितनी सारी चीजें निकाल ली, इजंट इट? सो ये था आपका क्वेश्चन, जो था आपका रिडल का question. All right, now next one, question number 9. Choose and circle the words that have D sound. आपको उन वर्ड्स को सर्कल करना है जिसमें डी साउंड है। किसमें किसमें ड ड का साउंड आ रहा है? ड ड ड। Father no, parallelogram no, extinct no, pup no, diamond, ड ड डायमंड। तो डी का साउंड किसमें आया? डायमंड में आया चिल्ड्रन। ओके, देन डायनासोर, ड ड dinosaur. So once again dinosaur. Then dad, ड ड डैड, ड डी का साउंड आ रहा है डैड में। Then rhombus, no D sound. Then reptile, र र reptile, no D sound. Clear? Then next bird, duck, goose, किसमें डी का साउंड आ रहा है? बर्ड, डक, गूज, डक में ड ड डक, डी का क्या फोनिक साउंड होता है? ड ड D. Then dolphin, whale, jump, किसमें आ रहा है डी का साउंड? डॉल्फिन, क्योंकि वेल और जंप में there is no D and there is no sound also of D. Then dove, bird, pigeon, किसमें आ रहा है? ड ड डव। तो स्टूडेंट डी का फोनिक साउंड क्या होता है? ड ड डी। आप पढ़े होगे छोटे में भी। तो इस तरह से डी के साउंड के वर्ड्स को हमने क्या किया? सर्कल किया, क्योंकि ड ड डार्क, ड ड डार्क, तभी तो डी के बारे में इतना आप कुछ बताया जा रहा है, ठीक है। सो ये है don't be afraid of the dark का dark. So I have written dark, dark, ड ड dark. Clear? Okay. Now extinct, dinosaur, reptile, कहां पे आपको आ रहा है फोनिक साउंड डी का? ड ड D. Yes correct, it is your dinosaur. Then puppy, pet, dog, किसमें आ रहा है फोनिक साउंड डी का? Yes correct, it is your dog. Then flower, petals, daisy, ड ड डेजी का फूल। तो आपको जहां जहां डी का साउंड आ रहा है उन वर्ड्स को क्या करना था? सर्कल करना था। Correct? Okay.
So student, ये थी आपकी exercise of the chapter don't be afraid of the dark, जिसकी आपने कर ली वर्कशीट को सॉल्व। और ये भी सीखा कि किसी भी हाल में डार्कनेस से नहीं डरना है, क्योंकि अगर डार्क नहीं होगा तो किसी भी दिन की शुरुआत भी नहीं होगी। और यही होता है आपका balance of the nature, that is day है तो नाइट भी होगा ही होगा। सो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट क्लास में हम विथ न्यू वर्कशीट के साथ मिलने वाले हैं। तब तक के लिए आपको Magnet Brains को लाइक, फॉलो, सब्सक्राइब करना है, क्योंकि Magnet Brains देता है किंडरगार्टन से grade twelfth free videos and free education. Till then, bye bye.